Hello my dear students, I welcome you all to Amazon Academy. तो बच्चों आज मैं एक बहुत ही कीमती और बहुत ही यूजफुल ट्रिक लेकर आया हूँ। मॉडर्न Physics में बोहर मॉडल की अगर हम बात करें तो हम जानते हैं कि हमसे बहुत ज़्यादा फ्रीक्वेंटली क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि इलेक्ट्रॉन एक्साइट करके किसी लेवल में आ गया और वो डी एक्साइट कर रहा है और स्पेक्ट्रल लाइंस एमिट हो रही हैं, तो कितनी स्पेक्ट्रल लाइंस एमिट हो रही हैं और किस किस कैटेगरी की हैं। That means वो जो सीरीज है जिसको हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम सीरीज बोलते हैं उसमें कितने मेंबर्स हैं, लाइमन के कितने हैं, बामर के कितने हैं, वगैरह वगैरह, है ना भाई, और कितनी लाइन्स एमिट हो रही है, बहुत ज़्यादा फ्रीक्वेंटली पूछा जाता है। तो आज हम देखेंगे trick to find out the total number of spectral lines and their categories in spectral series. बहुत ही आसानी से, that means लगभग लगभग ओरल, कोई डायग्राम बनाने की जरूरत नहीं, कुछ नहीं, आप ऐसे ही ओरल जवाब दे सकते हैं कि कितनी लाइन्स एमिट होंगी और उनकी रेस्पेक्टिव सीरीज क्या होगी, वो तो डायग्राम बनाने की आपको कोई जरूरत नहीं है। तो आओ फटाफट से देखें तो जो ट्रिक है वो क्या है। तो पहले मैं कन्वेंशनल तरीके से आपको समझाता हूँ, फिर अपने ट्रिक से समझाऊंगा। तो मान लेते हैं डिफरेंट क्वांटम लेवल्स हैं, है ना, डिफरेंट क्वांटम लेवल्स हैं, let us 1 2 3 4, ठीक है। और मैं एक एग्जांपल लेता हूँ कि मान लेते हैं कि कोई इलेक्ट्रॉन एक्साइट होकर फोर्थ लेवल पे पहुंच जाता है और वो डी एक्साइट हो रहा है, ठीक है। तो डी एक्साइट होकर 1 लेवल तक जा रहा है, तो that means जो इलेक्ट्रॉन है वो डी एक्साइट होकर 4 लेवल से इवेंचुअली 1 लेवल तक जाएगा। तो हम अच्छे से जानते हैं कि डिफरेंट डिफरेंट <clears throat> quantum levels में वो जंपिंग हो सकती है। अच्छा जी, सीरीज का मैं उम्मीद करता हूं कि आपको आइडिया है कि कहीं से भी जंप करके अगर एन is equal to 1 में आता है तो लाइमन सीरीज का मेंबर कहलाता है। तो कहीं से भी जंप करके अगर 1 में आता है, जैसे फॉर एग्जांपल 4 से सीधे 1 में आ जाए, 4 से 3 जंप करे फिर 3 से 1 में आ जाए, है ना, 4 से 2 या 3 से 2 जंप करे और फिर 2 से 1 में आ जाए, तो ये जो तीनों लोग हैं ये लाइमन सीरीज के मेंबर कहलाएंगे। हेंस लाइमन सीरीज के कितने मेंबर मिलेंगे हमें, 3। इस ट्रांजेक्शन में 4 से 1 ट्रांजेक्शन में लाइमन सीरीज के कितने मेंबर होंगे, लाइमन सीरीज के जो मेंबर होंगे वो होंगे 3, दिख रहा है हमें, ठीक है जी। अच्छा, फिर उसके बाद कहीं से भी n is equal to 2 में अगर जंपिंग होती है तो वो बामर सीरीज कहलाती है, राइट। हेंस कहीं से भी 2 में जंपिंग, that means 4 से 2 में जंपिंग हो जाए या 4 से 3 और फिर 3 से 2 में जंपिंग हो जाए, तो ये जो दो मेंबर होंगे ये दो मेंबर बामर सीरीज के मेंबर कहलाएंगे। हेंस बामर के कितने मेंबर आपको मिले, आपको बामर सीरीज के, बामर सीरीज के आपको मेंबर मिले 2, सही है। और फिर कहीं से भी अगर n is equal to 3 में जंपिंग होती है तो पाश्चन सीरीज बनती है, Lyman, Balmer, Paschen, Brackett, Pfund, ऐसे चलता है। तो कहीं से भी अगर 3 में जंपिंग होती है तो पाश्चन सीरीज मिलती है। तो इस एग्जाम्पल में पाश्चन सीरीज का कितना मेंबर मिलेगा, 1। तो इस एग्जाम्पल में पाश्चन सीरीज का मेंबर मिलेगा 1, ठीक है। हेंस कितने कितने तरह के फोटोन एमिट होंगे, 3 और 2 5 और 1 6, that means 6 total number of photons, number of photons, number of photons, total number of photons अगर मैं लिखूं तो टोटल नंबर ऑफ फोटॉन्स की जो काउंटिंग होगी वो होगी 6। अब ये जो मैंने किया और ये जो मैंने डायग्राम बनाया और ये सब जो मैंने करके लिखा है इसको मैं ओरल लिख सकता हूँ अपने ट्रिक से। तो वो जो ट्रिक है वो क्या है उसको समझना। ट्रिक ये है कि जैसे 4 से 1 में जंप हो रहा है, है ना, तो ये तो हमें पता है कहाँ से कहाँ में जंप हो रहा है, तो हमें ये पता है कि एक्साइटेड लेवल कौन सा है और हमें ये पता है कहाँ तक हो रहा है। जरूरी नहीं कि हर बार ग्राउंड स्टेट पर वो क्वेश्चन बताएगा, तो आपने उसको मानना है। जैसे इस क्वेश्चन में 4 से 1 जंप हो रहा है, तो जो ट्रिक है वो मैं इधर समझा रहा हूँ, ध्यान से देखो और उसको समझो।
फोर से वन में जंप हो रहा है तो आपने जो करना है वो ये करना है कि जो टोटल जो total number total number of photons total number of photons जो एमिट होंगे that would be given by summation of four minus one. तो कितना? फोर माइनस वन, जो कि कितना हो जाएगा? थ्री, है ना। हेंस इस एग्जांपल में टोटल नंबर ऑफ फोटॉन्स जो होंगे that would be equal to summation of three. और जब हम समेशन ऑफ थ्री करेंगे तो वो आएगा three plus two plus one, three plus two plus one. जहां से जहां जंपिंग हुई है, जैसे फोर से वन जंपिंग हुई है ना भाई, तो जो लोअर मोस्ट एनर्जी लेवल है वहां से कहानी शुरू होगी। तो ये जो तीन फोटोन आए हैं, ये जो थ्री नंबर आया है, ये तीन number N is equal to one में जंप करने वाले लोग होंगे। दैट मीन्स कौन से लोग? लाइमन। हेंस लाइमन के होंगे तीन। और फिर उसके बाद ये जो दो नंबर आया है, ये लाइमन के बाद जो अगला है कौन? बामर। तो ये जो दो है ये बामर के होंगे। और फिर उसके बाद ये जो वन है ये पाश्चन का होगा। सही है। हेंस आपको ये डायग्राम्स बनाने की कोई जरूरत नहीं, ये सब कुछ भी लिखने की कोई जरूरत नहीं, ओरल लिख सकते हैं। आपको फोर से वन में अगर जंपिंग हुई है तो मन में सोचो four minus one three, summation three किया, three plus two plus one, तीन आए लाइमन के, दो आए बामर के, एक आया पाश्चन का, तीन दो पांच और एक छह, टोटल नंबर ऑफ फोटॉन्स आ गए छह, क्वेश्चन हो गया खत्म। क्या मेरी बात समझ पा रहे हैं? ओरल है ये ट्रिक, ऐसे फटाक से हो जाएगा, कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं, कोई एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं। मान लेते हैं कोई हाइड्रोजन जैसा ही कोई दूसरा <clears throat> एटम है और उस एटम में मान लेते हैं कि सपोज सिक्स से जंप हो रहा है, मान लेते हैं टू, ऐसे हाइपोथेटिकली, तो मान लेते हैं एन is equal to six से एन is equal to two में जंप हो रहा है। तो जो टोटल नंबर ऑफ फोटॉन है हमारी ट्रिक के अनुसार total number of photons, total number of photons, total number of photons would be given by summation of six minus two four, summation of six minus two four। और समेशन ऑफ फोर को जब खोलोगे तो क्या क्या मिलेगा आपको? मिलेगा four plus three plus two plus one. कहां से कहानी शुरू होगी? एन is equal to two पर गिरेगा। एन is equal to two मतलब क्या? बामर। हेंस चार मेंबर तो बामर सीरीज के होंगे। क्या मेरी बात समझ पा रहे हैं? लाइमन का कोई भी नहीं होगा, चार मेंबर बामर के होंगे। बामर के बाद पैशन, तो ये जो अगला नंबर है तीन, ये पैशन, <clears throat> फिर जो अगला नंबर है दो, ये ब्रैकेट, और फिर ये जो अगला नंबर है एक, ये पी फंड, ये पी फंड। हेंस क्वेश्चन हमसे पूछता है कि टोटल कितने नंबर ऑफ फोटोन एमिट होंगे? फोर और थ्री सेवन, सेवन और टू नाइन और one ten. Total number of photons होंगे टेन, जिनकी डिफरेंट कैटेगरीज क्या होंगी? चार बामर, तीन पाश्चन, दो ब्रैकेट और एक पी फंड। खत्म हो गया खेल, क्वेश्चन खत्म हो गया, दी एंड हो गया। क्या आपको ट्रिक समझ में आ रही है? क्या आपको मेरी बात समझ में आ रही है? ठीक है जी, आप कन्वेंशनल मेथड से भी करेंगे तो भी आपको यही मिलने वाला है, है ना। कन्वेंशनल मेथड से भी करोगे तो भी आपको यही मिलेगा। मैं करके दिखा देता हूँ, चलो। तो एक दो तीन चार पाँच छः, तो one two three four five six, jumping करनी है हमें सिक्स से टू। तो बामर सीरीज के जो लोग होंगे, देखो एक दो <clears throat> तीन चार, चार लोग होंगे बामर सीरीज के। मैच हो गया, मैच हो गया, करेक्ट है। अच्छा जी, फिर आ जाते हैं <clears throat> पैशन सीरीज। तो पैशन सीरीज पर कितने लोग होंगे? सिक्स से थ्री, देन फाइव से थ्री एंड देन फोर से थ्री। कितने लोग आए पैशन सीरीज के? तीन, ये लो मैच हो गया। फिर उसके बाद ब्रैकेट, तो ब्रैकेट का मतलब हो गया सिक्स से फोर और फाइव से फोर, कितने मेंबर आए? दो, ये लो मैच हो गया। और लास्ट पी फंड जो कि सिक्स से फाइव जंपिंग से जनरेट होगा, सिक्स से फाइव जंपिंग से जनरेट होगा, कितने मेंबर आए? वन, सही है। हेंस कन्वेंशनल मेथड से भी हमने देख लिया और ट्रिक को भी हमने अच्छे से समझ लिया। अब आपको इस कन्वेंशनल मेथड को फॉलो करने की कोई जरूरत नहीं है, आप केवल ट्रिक को फॉलो करेंगे और फटाफट आंसर निकालेंगे without wasting any amount of time. Exam में ये आपका बहुत ज्यादा समय बचाएगा और बड़े क्वेश्चन में ये लग रहा होगा आप उसका इस्तेमाल करेंगे। ठीक है बच्चों, तो मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि अच्छे से ये ट्रिक आपके दिमाग में बैठ गई होगी। आइए कुछ एग्जाम्पल्स लेके और इसको अच्छे से पक्का कर लेते हैं। तो जरा क्वेश्चन करके बताओ मुझे। <clears throat> एनर्जी लेवल डायग्राम्स नहीं बनाएंगे हम, ठीक है। तो in L I plus plus, L I plus plus मतलब सिंगल इलेक्ट्रॉन स्पीशीज की बात हो रही है, सो उधर बोर मॉडल लगे। An electron de-excites and jump from third excited state to ground state. Third excited state, which is the first excited state, n is equal to 2. N is equal to 2 is the first excited state. So third excited state कौन सी हो गई भाई? थर्ड एक्साइटेड स्टेट हो गई n is equal to 4. और फिर कहां से कहां आ रहा है? ग्राउंड स्टेट आ रहा है, which is n is equal to 1। तो केवल इतना ही समझना है। हेंस इस क्वेश्चन में जो इलेक्ट्रॉन भाई साहब हैं वो 4 लेवल से 1 लेवल में जंप कर रहे हैं। Hence total number of photons कितने हो गए? टोटल नंबर ऑफ फोटॉन्स कितने हो गए? टोटल नंबर ऑफ फोटॉन्स हो गए summation of 4 minus 1 3, which is 3 plus 2 plus 1। चूंकि जंपिंग 1 तक हो रही है तो कहानी कहां से शुरू होगी? लाइमन से। हेंस 3 हो गए लाइमन के, फिर 2 हो गए <clears throat> बामर के और एक हो गया पाश्चन। तो तीन, <clears throat> तीन लाइमन, 2 बामर, एक पाश्चन। कौन सा आंसर है? A answer. टोटल कितना है? 6 3 2 1। करेक्ट है, एकदम आसान है, एकदम इजी है, बिल्कुल मुश्किल नहीं है, समझ में आना चाहिए। अगला क्वेश्चन देखिए, in an hydrogen atom excited electron transits from n is equal to 5 to n is equal to 2 level. तो कहां से कहां? 5 से 2 जा रहा है। अगेन हमारी जो ट्रिक है उसके अनुसार टोटल नंबर ऑफ फोटॉन्स जो होंगे that would be given by summation of 5 minus 2, summation of 5 minus 2 which is again 3, summation 3 which is again 3 plus 2 plus 1, 3 plus 2 plus 1। अब की बार कहां से कहानी शुरू होगी? क्योंकि 2 तक जंपिंग हो रही है, कहानी होगी बामर से शुरू। हेंस 3 आएंगे बामर के, 2 आएंगे पैशन के, है ना भाई, और एक आएगा ब्रैकेट का। कौन सा ऑप्शन हो गया? 3 बामर, 2 पैशन, 1 ब्रैकेट। कौन सा ऑप्शन हो गया? बी ऑप्शन हो गया। कितना आसान है, है ना, कितना इजी है, समझ रहे हो? It's very very easy, magical है ये ट्रिक, एकदम मैजिकल काम करेगी अगर आप इसको इस्तेमाल करना सीख जाएं तो एकदम मैजिकल तरीके से काम कर जाएगी। <clears throat> क्वेश्चन नंबर 3 देखिए, According to the Bohr theory of hydrogen atom, electron starting in the fifth energy level, कहाँ? फिफ्थ एनर्जी लेवल, हाँ, fifth energy level, excited state नहीं है, फिफ्थ एनर्जी लेवल है, तो मैं n is equal to 5 हो गया है, बस यही गलती हो सकती है, इसलिए इसको ध्यान से देखना है। And eventually ending up in the ground state, तो मतलब कहां से कहां, n is equal to 5 से कहां जंपिंग होने वाली है, n is equal to 1 में जंपिंग होने वाली है, कहां से कहां, 5 से 1। Hence as per our trick, जो टोटल नंबर ऑफ फोटॉन्स होंगे, total number of photons that would be given by summation of 5 minus 1, right? So that would be summation of 5 minus 1, which is summation 4, which is equal to 4 plus 3 plus 2 plus 1. ठीक है, चूंकि इलेक्ट्रॉन जंप करके कहां आ रहा है, n is equal to 1 है, इसी कहानी कहां से शुरू होगी, लाइमन से। हेंस लाइमन, लाइमन के कितने मेंबर, 4, फिर बामर के कितने मेंबर, बामर के कितने मेंबर मिलेंगे, 3, है ना। फिर <clears throat> पैशन के कितने मेंबर मिलेंगे, 2, और ब्रैकेट के कितने मेंबर मिलेंगे, 1, और पी फंड का कोई नहीं मिलेगा। हेंस 4 लाइमन, तो लाइमन 4, बी में भी 4, सी में भी 4, डी में भी 4, बामर के 3, 3, 3, 3, 4, ये गलत हो गया। अच्छा जी, फिर पैशन का 2, पैशन के 2, ये गलत, ये गलत, ये पहले से ही गलत था, तो गलत हो गया, गलत हो गया, सही हो गया। और ब्रैकेट का 1 और पी फंड 0। समझ में आती बात? Hence A option correct option बन रहा है। कितना इजी है, है ना इजी, बहुत आसान है, एकदम सिंपल है। अच्छा जी, <clears throat> और देखिए, hydrogen atoms in ground state are excited by monochromatic radiation of wavelength 975 angstrom. तो हाइड्रोजन एटम है, ग्राउंड स्टेट में इलेक्ट्रॉन है, और 975 एंगस्ट्रॉम का की का फोटोन उस पर गिरा और उससे वो एक्साइट हुआ। तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमें निकालना पड़ेगा 975 एंगस्ट्रॉम जो फोटोन है इसके पास एनर्जी कितनी होगी। तो वो कैसे निकालेंगे हम, तो वो जो फोटोन की एनर्जी होगी that is 12400 divided by 975, और आंसर किस में आएगा, आंसर आएगा ईवी में, है ना भाई। तो ये जो आंसर है, ये आंसर आने वाला है <clears throat> किसमें, ईवी में। इसकी वैल्यू अप्रॉक्सीमेटली 12.7 के आसपास आएगी, और हम जानते हैं n is equal to 4 जो लेवल है वहाँ एनर्जी कितनी है, 12.75। तो ये अप्रॉक्सीमेटली, क्योंकि वैसे भी अप्रॉक्सीमेट वैल्यूज होती हैं, ये 12.75 ईवी के आसपास अगर है तो हमें समझ में आ गया है कि इलेक्ट्रॉन एक्साइट होकर कौन से लेवल में पहुंच गया होगा, n is equal to 1 से n is equal to 4 में, और फिर n is equal to 4 से जंप करेगा। तो आपसे पूछ रहा है कि the number of lines in the resulting spectrum would be, तो जंपिंग कहां से कहां हो रही है, 4 से 1, तो जंपिंग हो रही है फ्रॉम 4 टू 1, है ना। Hence total number of lines कितनी हो जाएंगी, summation of 4 minus 1 which is summation of 3 which is 3 plus 2 plus 1। Hence जो नंबर ऑफ लाइंस होंगी, number of lines that would be like 3 plus 2 plus 1। चूंकि जंपिंग 1 पर हो रही है, हेंस कहानी लाइमन से शुरू होगी, तो लाइमन, बामर, पैशन, तो 3 लाइमन की लाइन मिलेंगी मुझे, 2 <clears throat> बामर की और 1 पैशन की। ऐसा कौन सा ऑप्शन है, तीन, तीन लाइमन की, लाइमन की 3, ये गलत हो गया भाई, ये गलत हो गया, ठीक है जी। फिर उसके बाद बामर की 2, ये गलत हो गया, बामर की दो और पाश्चन की एक। तो राइट आंसर आ गया क्या बी, सिंपल राइट आंसर आ गया बी। एकदम ओरल है, एकदम ओरल है, बस इतना लिखते ही क्वेश्चन खत्म हो जाता है। क्या मेरी बात समझ पा रहे हैं? तो बहुत ही कमाल की ट्रिक है, बहुत ही यूजफुल ट्रिक है। आप इसको केमिस्ट्री में भी यूज कर सकते हैं, Physics में भी यूज कर सकते हैं और फटाफट जवाब दे सकते हैं। बाकी दूसरे लोग तो एनर्जी लेवल डायग्राम बनाएंगे, फिर एक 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 करके ट्रांजिशन दिखाएंगे, फिर समझेंगे अच्छा इसके इतने, अच्छा ऐसे इतने, तब तक आप तो क्वेश्चन करके और दो क्वेश्चन आगे बढ़ गए होंगे, है ना। तो बहुत कमाल की चीज़ है, बहुत ही यूजफुल ट्रिक है, आप संभाल कर रखें, एग्जाम में इसका इस्तेमाल करें। Thank you very much, happy learning.
For detailed videos, daily practice problems and live chat, visit academy.amazon.in or download the app.